नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं दिव्यांशु। खबर सासाराम से है। कल दिन दहाड़े दरीगांव थाना क्षेत्र के बड़की करपुरवा गांव में आपसी रंजिश में जिस लोजपा रामविलास के कार्यकर्ता सरोज पासवान की चाकू गोद कर हत्या कर दी गई थी, उस वारदात के दौरान की वीडियो फुटेज सामने आई है। जी हां, हत्या के पहले का वीडियो फुटेज सामने आया है। देखिए आप किस तरीके से उलझ रहे हैं दो युवक, एक के हाथ में चाकू है।
ना ना इन्हें के छिकले सुन भाई।
इस वीडियो फुटेज में आप देख सकते हैं हत्यारे और सरोज पासवान के बीच हाथापाई की तस्वीर रिकॉर्ड की गई है। तस्वीर में अपराधी हाथ में चाकू लिए हुए है और सरोज पासवान उसे रोकने की कोशिश कर रहा है। सरोज पासवान हालांकि उसका गिरेबान पकड़े हुए है, उसका कॉलर पकड़े हुए है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं। वहीं इस वारदात के बाद इलाके में सनसनी फैली है। गांव में तनाव को देखते हुए एसडीपीओ दिलीप कुमार के नेतृत्व में पुलिस कैंप कर रही है। चूंकि परिजन कल हुई वारदात के बाद भी दाह संस्कार नहीं कर रहे थे तथा अपराधियों की गिरफ्तारी की मांग कर रहे थे, लेकिन काफ़ी समझाने बुझाने के बाद परिजन दाह संस्कार के लिए राजी हुए तथा गांव में ही एलजेपी के सरोज पासवान के शव का दाह संस्कार किया जा किया गया। क्या कुछ कहना है पुलिस अधिकारी का, वो सुनिए।
पूर्ण है।
जी, किस तरह का मतलब माहौल था या क्या था?
यहाँ पर लाइन ऑर्डर पर इस घटना तो हुई, हम लोग है ना अपराधियों की गिरफ्तारी के में जो है लगातार हम लोग प्रयासरत हैं, जल्द गिरफ्तारी होगी।
अच्छा सर, हुआ क्या था, घटना क्या हुआ था?
घटना हुआ था कि जो है मृतक जा रहा था और रास्ते में जो है घटना के पास में जो है दोनों में बकझक हुआ और ये घटना हुई।
क्या चाकू मार दिया था?
और चाकू मार दिया।
क्या नाम था मृतक का?
मृतक का नाम सरोज पासवान। सरोज है यहाँ पर बड़की करपुरवा के।
कहाँ के रहने वाले थे? क्या नाम पड़ेगा सर आपका?
मेरा नाम कपिल पासवान।
दरीगांव के थानाध्यक्ष कपिल देव ने बताया कि जल्द ही अपराधियों की गिरफ्तारी होगी। वारदात के बाद स्थिति पूरी तरह से नियंत्रण में है। बता दें कि बड़की करपुरवा में भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की गई है। वारदात के बाद परिजनों में काफी मायूसी देखने को मिल रही है। मृतक के भाई का भी बयान है, वो भी सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं।
घटना हुआ कि चाकू मार के मेरे भाई को सरोज पासवान को दीपू साहब, भुअर पासवान और विंध्याचल पासवान और दो तीन लोग अन्य लोग शामिल हैं इसमें। चाकू मार के साढ़े चार बजे दिन में काली माई के से 300 मीटर आगे हत्या कर दिया गया। पुलिस प्रशासन अभी तक कुछ नहीं किया है।
कितने घंटे हो गए लगभग?
लमसम बाईस घंटा से ऊपर हो गया।
क्या कर रही है पुलिस? पुलिस आई है ना अभी तो?
पुलिस आई है लेकिन पुलिस अभी तक अपराधियों को नहीं पकड़ पाई है।
क्या नाम पड़ेगा आपका?
हमारा नाम पप्पू पासवान।
कहाँ की घटना है ये?
बड़की गरपुरवा का है।
क्या नाम पड़ेगा आपका?
पप्पू पासवान।
सुना आपने। दूसरी ओर लोजपा कार्यकर्ताओं की हत्या से इलाके में सनसनी फैल गई है और हत्या के पहले का वीडियो फुटेज जो सामने आया है वो काफ़ी चौंकाने वाला है और ये काफ़ी वायरल भी हो रहा है सोशल मीडिया पर। जिस तरीके से हाथापाई की तस्वीर रिकॉर्ड हो गई और फिर वो वायरल हो रही है। तो सासाराम से रंजन कुमार की ये रिपोर्ट है। तमाम अपडेट्स आपको देते रहेंगे। बने रहें darsh news के साथ।